नमस्कार दोस्तों, Electric Vehicle India में आपका स्वागत है। मैं हूं अजीत। इस वीडियो में हम बात करेंगे Hop Electric की तरफ से आने वाली electric scooter Lyfe के बारे में। क्या रेंज मिलती है, इसमें क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ बैटरी भी दिखाएंगे कि बैटरी इसमें कैसी है, कितनी वोल्ट की लगी हुई है। लेकिन सबसे पहले हम डिज़ाइन की बात कर लेते हैं कि इसमें आपको डिज़ाइन देखने को कैसी मिलती है। तो लुक बाई काफ़ी अच्छी electric scooter है, ये देखने में भी काफ़ी बड़ी है। ऐसा नहीं है कि कोई कॉम्पैक्ट साइज़ का आपको electric scooter दिख रहा हो, ये बड़ी साइज़ की electric scooter है। और इसमें अगर फीचर्स की बात करें तो सबसे पहले हम फ्रंट साइड से ही बात करते हैं कि इसमें आपको क्या-क्या मिलते हैं। तो फ्रंट में अगर मैं ऑन करके आपको दिखाऊं तो इसके जो लाइट्स है वो कुछ ऐसे देखने को मिलते हैं। और मैं इसको ऑन करके आपको एक बार दिखाता हूँ तो इसके जो लाइट्स है वो एलईडी में है और यहाँ पे इसको दिया गया है। तो एलईडी लाइट्स जो है वो कुछ इस तरह के दिखते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे दो आपको हाइलोजन बल्ब भी देखने को मिलते हैं। और मैं इसकी इंडिकेटर्स की बात करूँ तो इंडिकेटर्स मैं आपको एक बार ऑन करके दिखाता हूँ तो एक वीप साउंड के साथ कुछ इस तरह के आपको यहाँ पे इंडिकेटर्स देखने को मिलते हैं। अब इसको मैं ऑफ कर देता हूँ। यहाँ पे कंपनी की आपको ब्रांडिंग की गई है जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है। ब्लैक और वाइट कॉम्बिनेशन में electric scooter आती है। अब हम थोड़ा सा और नीचे चलते हैं और नीचे देखते हैं। अगर हम टायर प्रोफाइल की बात करें तो इसमें 10 इंच के ट्यूबलेस टायर मिलते हैं जो कि जेके कंपनी के तरफ से है। साथ ही साथ इसकी रिम की डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छी दी गई है। इसका लुक दिखाता हूं मैं एक बार इस साइड से। तो रिम का डिज़ाइन कुछ इस तरह का रखा गया है जो देखने में काफ़ी प्रीमियम महसूस होता है। साथ ही साथ अगर इसकी ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो इसमें आपको डिस्क ब्रेक ऑफर की जाती है जो कि एक अच्छा ब्रेकिंग सिस्टम होता है ब्रेक के लिए, और कहीं भी आप ब्रेक लगाते हैं तो काफ़ी स्मूथली इसमें वर्क भी करती है। साथ ही साथ सॉकर्स आप देख रहे हैं कि कुछ इस डिज़ाइन में सॉकर्स रखे गए हैं। अब हम थोड़ा सा और साइड में आते हैं और इसकी लेग स्पेस की बात करें तो लेग स्पेस भी इसमें काफ़ी अच्छा खासा रखा गया है कि आसानी से आप इसमें बैठते हैं तो पैर में कहीं भी आपका हैंडल जो है वो आपको टकराता नहीं है। जैसे कि अगर मैं इस पर बैठ के दिखाऊं तो इसकी हाइट काफ़ी ऊंची रखी गई है जिससे इसको हैंडलिंग करना काफ़ी आसान हो जाता है। अब थोड़ा सा और हम आगे बढ़ते हैं। अगर हम चार्जिंग सॉकेट की बात करें तो यहाँ पे चार्जिंग सॉकेट दिया गया है और इसको चार्ज करने में लगभग तीन घंटे का समय लगता है अगर आप जीरो से हंड्रेड परसेंट चार्ज करते हैं तो। अब हम आ जाते हैं कि इसमें और क्या-क्या फीचर्स दिए गए हैं। जैसे कि यहाँ पे आप डिस्प्ले देख रहे हैं तो इसमें कुछ बेसिक फीचर्स मिल जाते हैं। जैसे कि अभी पार्किंग मोड में गाड़ी है तो पार्किंग दिख रहा है। साथ ही साथ अगर आप, आप राइट साइड में देखें तो यहाँ पे आपको लाइट्स के स्विच मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको पार्किंग का बटन है उस वो मिल जाता है यहाँ पे। और यहाँ पे देखें तो इसमें गाड़ी के तीन मोड दिए गए हैं जो कि यहाँ पे मेंशन है। अब गाड़ी को आप रिवर्स भी यूज कर सकते हैं इस बटन की सहायता से। अगर इसको क्लिक करके आप गाड़ी को मूव करते हैं तो रिवर्स आपको लगभग तीन से चार के स्पीड में ये आसानी से मूव होती है। अब लेफ्ट साइड की बात करें तो इसमें आपको हाई बीम लो बीम के स्विच मिलते हैं, साथ ही साथ इंडिकेटर्स के, और यहाँ पे हॉर्न के स्विच मिलते हैं। हॉर्न का मैं साउंड आपको एक बार सुनाता हूँ।
तो कुछ इतना लाउड आपको हॉर्न का साउंड इसमें देखने को मिलता है। अब हम आ जाते हैं और सीट की बात कर लेते हैं। तो सीट आपको इसमें अच्छी खासी बड़े साइज की सीट मिलती है और जो इसका स्पंज है वो भी काफ़ी गद्देदार है, आपको बैठने में कहीं प्रॉब्लम नहीं होगी। साथ ही साथ इसके ग्रैब रेल भी अच्छे डिज़ाइन के दिए गए हैं, काफ़ी मजबूत है और एक स्टील की वजह के होने की वजह से काफ़ी अच्छा और मजबूत टिकाऊ आपको मिल पाता है। साइड में अगर आप हम आ जाए तो कुछ इस तरह के बैकलाइट देखने को मिलते हैं। मैं एक बार इसका लाइट भी आपको ऑन करके दिखाता हूं। तो कुछ इस तरह से आपको बैकलाइट दिखते हैं और इंडिकेटर्स के लाइट आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं कुछ इस डिज़ाइन में। अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं तो अगर हम इसकी मोटर की बात करें तो मोटर इसमें आपको बहुत पावरफुल मिल जाता है, जिससे जो इसकी जो स्पीड है और जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छी बढ़ जाती है और चढ़ाई पे भी आपको कहीं से कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। अगर उसके साथ साथ इसमें टायर की बात करें तो टायर इसमें भी आपको जेके के ट्यूबलेस टायर ही देखने को मिलते हैं। अब थोड़ा सा और बढ़ते हैं तो इसमें आपको लेडीज़ फुट्स भी देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी है। जब भी कोई लेडीज़ इस पे बैठती है तो उसके लिए काफ़ी कंफर्टेबल चीज़ होता है। साथ ही साथ अगर कोई पीछे बैठेगा तो उसके लिए आपको यहाँ पे भी बॉडी फिटेड ही आपको यहाँ पे दिया गया है फुटरेस्ट, जो कि किसी जो लड़के जो यूज़ करेंगे उसके लिए काफ़ी अच्छा है, इसको अलग से नहीं बनाया गया है। साथ ही साथ इसमें और एक चीज़ मिलता है कि जो स्टैंड है सिंगल स्टैंड, उसमें आपको कट ऑफ स्विच मिलता है कि अगर ये ऑन रहता है यानी कि सिंगल स्टैंड पे रहता है तो ये गाड़ी आपको आगे बढ़ती नहीं है, तो वो एक अच्छा चीज़ इसमें आपको देखने को मिलता है। डबल स्टैंड ऑलरेडी इसमें मिल रहा है तो ये भी एक अच्छी चीज़ मिल जाती है। अब हम आ जाते हैं कि इसमें आपको बैटरी देखने को कैसी मिलती है और बैटरी कैसी है, उस, उसके अलावा इसमें स्पेस कैसा है। तो मैं इसको ऑन करके भी आपको एक बार दिखाता हूँ। तो मैं इसको सीट स्टोरेज को खोलता हूँ और यहाँ पे आप पहले स्पेस देखिए तो इसमें आपको स्पेस अच्छा देखने को मिलता है और इतना स्पेस मिलता है कि इसमें हाफ फेस का हेलमेट आप आसानी से रख पाते हैं। तो बैटरी की अगर हम बात करें तो इसमें आपको बहत्तर वोल्ट की बैटरी मिल जाती है, जिससे जो इसकी ड्राइविंग रेंज है वो लगभग कंपनी क्लेम है 120 किलोमीटर के आसपास। तो इसमें रेंज जो है काफ़ी बहत्तर वोल्ट होने की वजह से इसकी जो रेंज है वो काफ़ी अच्छी मिलती है और लगभग 120 किलोमीटर के आसपास जो कंपनी क्लेम है वो आपको आसानी से इसमें मिल पाती है। उसके अलावा अगर हम बात करें तो इस बैटरी को आप रिमूव करके भी चार्ज कर सकते हैं, जो कि यहाँ से सॉकेट दिया गया है, इसकी सहायता से आप इस बैटरी को रिमूव करके और इसको चार्ज कर सकते हैं। उसके साथ साथ अगर हम बात करें तो यहाँ आपको एमसीबी देखने को मिलता है, जिसकी सहायता से अगर आप लंबे समय के लिए कहीं जा रहे हैं तो इसको आप ऑफ कर देते हैं तो बैटरी जो है वो जल्दी डिस्चार्ज नहीं होती है। तो ये भी एक अच्छा फैसिलिटी आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। साथ ही साथ अगर कुछ शॉर्ट शॉर्ट सर्किट भी होता है तो उसमें भी ये एमसीबी काफ़ी अच्छा परफॉर्म करती है। अब हम आ जाते हैं कि इसमें स्पीड आपको कैसी देखने को मिलती है। तो जैसे ही हम इसको ऑन करते हैं तो इसमें तीन मोड दिए गए हैं। पहले तो ये पार्किंग बटन लगा हुआ है, पहले हम पार्किंग बटन को यहाँ से क्लिक करके रिमूव कर देंगे, या फिर आप ब्रेक भी एक बार दबाते हैं उससे भी रिमूव हो जाता है। अब हम नंबर एक में अगर मोड में हम इसको चालू करें और इसकी स्पीड को टेस्ट करें तो इसमें आपको स्पीड देखने को मिलती है 28 की। अगर हम सेकेंड नंबर पे इसको चेक करें तो इसमें आपको स्पीड देखने को मिलती है लगभग 38 की।
अगर हम इसको थर्ड मोड में चेक करें तो इसकी जो टॉप स्पीड है वो लगभग 46 के आसपास जा रही है, यानी कि लगभग 46 के टॉप स्पीड में यह गाड़ी आपको आसानी से स्पीड दे पाती है, जो कि अच्छी बात है इस electric scooter के लिए। उसके साथ साथ अगर हम बात करें तो इसमें कुछ बेसिक चीज़ आसानी से मिल जाती है, जैसे कि एंटी थेफ्ट अलार्म वगैरह भी इसमें देखने को मिलती है। मैं एक बार आपको यहाँ से दिखाता हूँ। तो अगर इसको आप एक बार क्लिक करते हैं तो आप इसको लोकेट कर सकते हैं, साथ ही साथ दो बार क्लिक करते हैं तो आप इसको स्टार्ट भी कर सकते हैं और उसके अलावा इसको लॉक अनलॉक भी कर सकते हैं। इसको एक बार अगर लॉक कर दें और उसके अलावा अगर आप इस गाड़ी को मूव करते हैं तो कुछ इस तरह के एंटी थेफ्ट अलार्म भी आपको बजने लगते हैं, जो कि काफ़ी एक बेहतरीन फीचर इस electric scooter में आपको देखने को मिलती है। उसके साथ साथ इसमें आपको क्रूज कंट्रोल भी मिलता है। तो इसमें आपको एक बार मैं क्लिक करके दिखाता हूँ। जैसे जिस स्पीड में आप इस गाड़ी को मूव कर रहे हैं, मान लीजिए कि अभी हम इसको मूव कर रहे हैं 46 में, तो मैं अगर इसको 7-8 सेकेंड तक अगर उसी स्पीड में होल्ड करके रखूँ, उसके बाद अगर मैं छोड़ता हूँ तो ये गाड़ी आपको उसी स्पीड में चलती रहती है। तो ये फीचर इसमें आपको कुछ अच्छा मिलता है, जो कि नॉर्मल electric scooter में आपको देखने को नहीं मिलता है। तो ये एक अच्छी चीज़ है। दूसरी बार जब भी आप इसको क्लिक करके छोड़ देते हैं तो फिर ये नॉर्मल मोड में आ जाती है। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ इस electric scooter में आपको देखने को मिलती है। अगर इस electric scooter की हम प्राइस की बात करें तो 89,000 के आसपास इस electric scooter की प्राइस रखी गई है। इस electric scooter की आप टेस्ट राइड लेना चाहते हैं या फिर परचेज करना चाहते हैं तो कॉन्टैक्ट नंबर एड्रेस आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। तो यही था हमारा वीडियो, मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो के साथ।